वेलकम टू आवर योटूब चैनल तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले है एक आशा 10 वी अंग्रे जी का संपूर्ण सॉलूशन यहां पर हम जितने भी इस अपको प्रश्न के उत्तर हम देखेंगा एक वन वाले हैं आपको जो आये थे ऐसे अप्लिकेशन यह भी हम देखेंगे तो चलिए सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल फर्स्टाइम हो चैनल सब्सक्राइब कर लिजिए दोस्तों के स शेयर कर देखेंगे वीडियो जिससे उन सभी स्टुनेंट्स की भी हेल्फ हो जो इनोंने आज पी पर दिया सबसे पहले सेक्शन नहीं पर बढ़ते हैं जो की रीडिंग सेक्शन था इसमें आपको पैसेज को पढ़ना था पैसेज को पढ़ने के बाद में पैसे संबंदी आप यह पीडियो डौनोड करना चाते है गूगल पर सर्च करना है एर एफ इंडिया डॉट कॉम टेंथ इंग्लिश आंसर की 2023 ठीक ही आपको सब्सक्राइब जैसे सब्सक्राइब फर्स लिंक के खुलेगी अरफ इंडियो डॉट को पर दिस्क्रिप्शन बोक्स चेक कीज सब्सक्राइब जो सब्सक्राइब केन जो ब Хот country खुल सब्सक्राइब को सब्सक्राइब जो मिन को सब्सक्राइब इंक अह भरेए कीजे को match? वह झाल मावा नोगी जाे शीआता है कि अंन्यात लग्तिम को मैं रहा प्रहा के रया हां एक को मैं प्रहा नहीं करनाद प्ल्रह थितने भी जो खोनद करता है तू स्मॉल काइंस उसके पास दो सित्के निकलते दिस इस अल द मनी आया है इसेट तू द जाज अब वह कोट में जाते तो महाँ पर जच को बताता है और जच क्या करते हैं जच वह दो कॉइंस लेते हैं पूर मैं से और बेकर स्माइल तब बेकर असने लगता है अगरी हैं तू सब्सक्राइब करते हैं जच को बताता है और पूर मैं को वापस कर देते हैं प्राइस फॉर्ड शूड फिट दा क्राइम प्राइस फॉर्ड ऑब्रेट शेल बीदे साउंड अपनी मतलब यहां पर क्या है ब्रेट की खुश्बू के बदले में आपको किसकी आवाज पैसों की आवाज सुनाई दी गई तो यह था मतलब टीट और टैट वाली कहानी हो गई ठीक है हाउ मैनी कॉइंस वर फाउंड इन पूर मैंस पॉकेट कितने कोई निकलते दो डिव सूटेबल टाइटल फॉर दी एभव पेसेज इस पैसेज के लिए सूटेबल टाइटल जैसे कोद एसाम एक बोल सकते हैं यहां पर आपको लिखना है विच वर्ड इस द अपोसिट अप द वड्र रिच आने कह ता है अमीर सो रीच का अपोजिट यहां पर रीच यहने अमीर और गरीब यहने पूर तो पूर सही है ऑनेस्ट यह मांदर हो जाएगा ठीक है इसके बात क्या है दा पूर मैन इस्टूड आउटसाइड दा बैकरी पूर मैन भाहर खड़ा रहता था किसके लिए ताकि वो क्या लए सके इ जो बेड बेकिंग होती है तब की सुगन तो यहां पर राइट आंसर आपको आपको अप्शन नमबर C तो बेकर टूग तूग पूर मैन को लेकर गया ताकि वो फैसला गर सके अब उसके बाद में अगला प्रशन है जो नेक्स्ट कोशन है यहां पर आपको फिर से पैसेज पहले कोशन में आपको पैसेज को रीट करना था उससे संबंदित कुछ कोशन थे अगले पैसेज में भी कोशन है पैसेज लगबग 5-5 कोशन आपको पूछे है तो आप पैसेज पढ़ते है एक बी आने यहां पर एक मधुमक्य के बारे में एक स्टोरी दीगई कैसे उनकी पैसेज आपको अभ्यास प्रशिन पत्र में भी था तो आपने उसकी प्रेक्टिस कियोगी पहले से तो आपको कोशन बन गए होगे उसेवड़ थोड़ा सा चेंजिस कर दिया गया था पैसेज में तो यहां पर बी को कौन बचाता है तो डव ठीक है आंसर होगा ऑप्शन कर दो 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 क मांसी studying in government higher secondary school balaghat write an application to your principal for issuing school living certificate चलिए इसका आणसा देखते हैं तो यह आपका school living certificate के लिए जो आपको बोला गया था लिकने SLC TCD को हम कहा रहे है to the principal government higher secondary school यहाँ पर आपने लिखाऊंगा balaghat ठीक है question में क्या है balaghat MP ठीक ही आपने लिखा होगा उसके बाद में है subject application for character certificate आपने लिखाऊंगा school living certificate SLC भी बात है respected sir यहाँ पर ठीक है यहाँ पर आपने respected sir लिखाऊंगा I beg to state that I am students of class strength A of your school ठीक है यहाँ पर यहाँ पर है I have passed my ninth class examination this year my father has been transferred to Bhopal district so I am unable to continue my studies here kindly show me school living certificate ठीक है यह तो पूरा ही लिखाऊंगा and and character certificate as early as possible और character certificate भी जैसा हो पॉसिबल यह नहीं भी लिखे होंगी character वाली तो भी ठीक है क्योंकि आपको school living कहाता है ठीक है तो इत्ते में आपका complete होजाएगा you are so evidently mansiya manasiya manasriwaasta class 10 थे आपको यह दिया जो question वो तो यह आपका इसी प्रकार से आपने लिखा होगा इसके अत्वा में एक letter भी है तो वो भी चाहता आपने लिखा होगा तो अच्छी बात इसमें भी आपको पूरे number मिलेंगे comment जरू कर दीजिए का आपके कितने number आ रहा है आपने English के कितने number का paper हल कर रहा है comment करें दोस्तों के साथ वीडियो शेयर भी कर दे चैनल फर्स टाइम है हो चैनल को सस्क्राइब कर ले वीडियो को लाइक नहीं करा हो तो लाइक कर दे जल्दी से इसके साथ ही हम यहाँ पर देखे है 10th English का पूरा question paper ठीक है इसके बाद हम जो next question था आपको क्या था write an essay on any one of the following 250 words online education, disadvantage of social media, population growth, electric vehicle, woman empowerment इस पर हम online education पर देख लेते हैं इसमें आपको letter भीता friend को invite करने के लिए तो यह आपने लिखा होगा तो इस पर भी आपको मिले के number ठीके इसके बाद एक visual input दिया है इसको देखकर आपको लिखना है इसमें बढ़िया से आपको प्रक्रती का natural दिख रहा है बहुत अचे एक नदी जहरना बहरा है पहाड है सूरस दिख रहा है पक्षी कल्रव कर रहा है इस पर आपने बहुत अच्छा nature के पर एक लिखा होगा थोड़ा बहुत तो भी आपको समें पूरे नंबर मिलेंगे तो हम online education पर देख लेते हैं traditional classroom courses and supports students who need to work on their own schedule and at their own pace the quantity of distance learning and online degrees in most disciplines is a large and increasing rapidly schools and institutions that offer online learning are also increasing in number students pursuing degrees via the online approach must be selective to ensure that their coursework is done through the respected and credential institution okay so आपका online education पर एसे हो जाएगा जो आपको कुछ words में आर्टिकल टाप जैसे है यह आपको करना था ठीक है next question देख लेते हैं ठीक है तो यहाँ पर आपको दिया गया था given input उस पर एक आपको 75 words मिल गना है question number 6 है read the answer read the passage carefully and answer the following question इस passage को आपको अच्छे से read करना था उसके बाद इसकी note making त्यार करना था और एक suitable title इसको देना था तो यहाँ पर एक passage आपने इसको read कराऊंगा सबसे पहले point में one point इसको बनाना था फिर one point one note making त्यार होती one point two इस प्रकार से note making आपकी त्यार होती चलती थे ठीक है फिर इसका title suitable देना था अब बढ़ते है next question क्यों ठीक है so next question is section C इसको ध्यान से देखिए का most important section आपको इसके answer भी मैं आपको इहां पर बताने वाली हूं इसमें सबसे पहले आपका fill in the blanks any five July comes July मतलब July महिना जो है वो आता है comes किसके क्या अगस्त के पहले या अगस्त के बाद तो अगस्त के पहले आता है जुलाई ठीक है क्योंकि जुलाई फिर अगस्त हो पहले के लिए हम यूज करते बिफोर तो बिफोर आपका right answer है पहले के लिए July comes before अगस्त अशोका वाज वन आप दी जितने भी बड़े महान है तो यह सारी superlative degree के अंतरगाद आती है तो हम इसमें प्रयूप करेंगे 10 अशोका वस वन अप दी ग्रेटेस्ट kings of india we must follow the traffic rules हमें अवश्य पालान करना चाहिए traffic rules का ठीक है और सिर्प करना चाहिए बोलेंगे तो should लेकिन हमें करना ही चाहिए यहाँ पर urgent है यह तो must आएगा इसका right answer he died of cancer तो he died of cancer उसका निधन किसे cancer सी हुआ Ritu has many friends Ritu क्या है बहुत सारे friends कोई friends नहीं बहुत सारे friends she sings a song तो मतलब वही काना काती है you live long may you live long हम किसी को आशीरवाद सही दे रहे है तो may you long long मतलब तो का लंभी लुम्रे करते हैं 2S Direct देखते हैं 25 अधिकर किस में चाहिए तुर फट देखते हैं 25 अधिकर कर देखते है हूं के अधिकर तुरुटी है तो थोड़ी है है उसका फैद जादा है इसके कारण वह नहीं दोड़ सकता हमें से ती ड़ु तु से अरेंज करना जहाँ सो ह फिरियो आपको भी रहन डावर्क फिछ नहीं होगा तो आंसर हमारा के लिफना फर्ड अंप स्वेड़ कें सिरेग गार तो आंसर होगा कजी तारेक्ष प्रणा आखना रहा हq ч यह वेर आप गारा लड़का के लिफना नवम ब्लुशट तो हम दोनों को बारबर जो लड़का आ रहा है उसको हमक बार करेंगे और हूल लगाएंगे टिक है तेड़ बाइचे निज़ वियरिंग अब्लू शर्ट इस माइन नेफ्यू मतलब वह लड़का जिस नहीं ब्लू शर्ट पहनी वह मेरा नेफ्यू है तो यहन्द पर आपको सब्सक्राइब यहां पर आपको थर्ड कोस्टन है unless you run fast you will miss the trend इस प्लेस उपलेस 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 के जगह पेब करना है यदि तुम तेश नहीं दौड़ोंगे तो तुम्हारी ट्रेन के हो जाएगी, तो आंसर है हमारा if you not run fast you will miss the train यदि तुम तेश नहीं दौड़ोंगे तुम्हारी ट्रेन मिस हो जाएगी तो यह आपका right answer यह हो जाएगा 3rd next हो देख लेते हैं RAM writes a letter अ है अही प्रेजंट है चेंग प्रेजंट हो जाता है अधोछ भॉप नहीं करें एपना эту form आ लेटर इसी प्रिटर्न बाइ राम जर्टर अहीं है स्वुम्मिंग इसी प्राहया से बनेहां ॉ आगका पचाल जबे। ममता गोस्टू स्कूल एवरी डे और एक फोर्थ कोश्चन जमाई चूट रहा है पॉलिस अरेस्टेट दा ठीप इसको हमें नेगेटिव सेंटर्स बनाना है तो नेगेटिव सेंटर्स बनेंगा पुलिस डिड़न्ट अरेस्टू दा ठीप ठीप यहां पर आपको लिखना है ममता गोस्टू स्कूल एवरी डे डे यह आपका बंचाय का इंटरोगेटिव से स्टार्ट कटिएगा और अंत में कोश्चन मार्क जरू लगाईएगा पर मैं बढ़ रही हूँ नेक्स सेक्शन अपका है सेक्शन डी टेक्स्ट बुक से आंसे फॉल्विंग कोस्टं से अकॉर्डिंग टू नेलसल मंडेला के अनुसार जो मनुष्य में है वो नेच्टरली क्या आता है वो आता है लव अंदर से ही पैदा होता है इसको किसी को दिखाना कर नहीं और थे दिखा कर नहीं कर सकतें है ओष्य मुंत बीदि का कती टीओ टीओistic कूर्ग ब दीदिखा कर नहीं कर सकते हूटा कह बाने मेल इस नाम देते तो मिच्भी है सबसी मिच्वील कि राइट rec Short इसके आगे की एंसे क petits papy लेते हैं आपकी आंसे की आपकी आंसे को माद में IK at home and answer the questions given below it the moon was coming in the east behind me and the stairs were shining in the clear sky above black aeroplane was clear in that day the sun was clear and the sky was coming back to England and it was very happy that it was going to be on holiday and it was 1.30 in the morning first question is how was the weather when pilot started flying aeroplane how was the weather when pilot started flying it was clear there was a clear sky pilot was going to pilot where did he go to England from France from England the above passage is taken from which lesson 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 from black aeroplane question number b is the fog from the poem the fog comes on little cat feet what fog comes on little cat feet according it sits looking over harbour and city even silent haunches and then moves on first question is what has been personified in the above union lines what kind of fog is above the Ciao after sitting fog moves on right answer option number b moves on third question is the point of the above poem which poem is the point of the poem this poem is the point of the poem is Karl Sandberg who is Karl Sandberg the right answer is number D then this will be question 10 , A and B right answers then question 11 is in the reference of fire and ice how will the world end ? what are the things that Amanda's mother asked her to do and not to do ? how will the temperature of the trees affect the house ? ठीक है कुछ इसी प्रकार की questions आपको बने थे तो आपने करे होगे विडियो को लाइक करें फठापट से सो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में डिस्क्रिप्शिन बॉक्स चेक कीजिए वहाँ पर लिंक है फीडियाप की और चैनल जल्दी से सस्क्राइब कर लीचे ताकि टैन से साइन्स याने विज्ञान की भी आपको इसी प्रकार से और भी वीडियो मिलते रहें दोस्तों में ज झालदी वहाँ ध्रौलतो लिए कहानी बुम झालदी से स बीटतों में हैक प्रशका निसा